नमस्कार दोस्तों, आज की डिस्कस में आप सबका स्वागत है। आज अपन बात करेंगे rpsc और अधीनस्थ बोर्ड के द्वारा लंबी चल रही काफ़ी सालों से भर्तियां, जिनके कुछ के एग्जाम करवा लिए गए तो कुछ के नियुक्ति नहीं दी गई, किसके एग्जाम्स बाकी हैं, किसी के इंटरव्यू बाकी हैं। तो समझ जानकारी अपन इस वीडियो से प्राप्त करने की कोशिश करेंगे। मैं बात करता हूं धमकी की, तो यहाँ पे सीधे आज पत्र लिख के उपेन यादव जी ने डायरेक्टली rpsc अध्यक्ष को यहाँ पे चेतावनी दी है कि वो राजस्थान लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष के द्वारा भर्तियों में बरती जा रही लापरवाही और आयोग की गड़बड़ियों और लंबित भर्तियों को लेकर आज पत्र में लिखा है और उनको चेतावनी भी यहाँ पे दी है। मैं बात कर रहा हूँ उपेन यादव जी के, जो अपने बेरोजगार महासंघ के अध्यक्ष हैं, उनके द्वारा आज ये पत्र लिख के यानी ज्ञापन दिया गया है। तो चलिए अपन स्टार्ट करते हैं। आप लोग देख पा रहे होंगे मेन ज्ञापन यहाँ पे उपेन यादव जी के द्वारा लिखा गया है। तो यहाँ पे लिखा गया, माननीय अध्यक्ष महोदय, राजस्थान लोक सेवा आयोग लापरवाही तानाशाही समाप्त करने की चेतावनी पत्र, यानी जो अभी तक उन्होंने तानाशाही लापरवाही बरत रहे हैं हर भर्तियों में, तो वो ना बरत के अब उनको चेतावनी यहाँ पे डायरेक्टली दी गई है। उसके बाद में बोला गया है कि बेरोजगारों को समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है विभिन्न प्रकार का, और उनके परिणाम में काफ़ी देरी होने से उनके आगे का भविष्य भी यहाँ पे अंधकार में जाता हुआ नजर आ रहा है। विभिन्न प्रकार की गड़बड़ियाँ भी यहाँ पे देखने को मिल रही है और एक कैलेंडर जो है उसके अकॉर्डिंग यहाँ भर्तियाँ नहीं करवाई जाए। किसी कारणवश किसी के एग्जाम करवा लिए जाते हैं तो उनके इंटरव्यू बाकी रहते हैं, इंटरव्यू बाकी हो जाते हैं तो उसके बाद में उसकी नियुक्ति यहाँ पे समय पर नहीं दी जाती। तो बेरोजगार महासंघ का यही कहना है कि उनको समय पर, निर्धारित समय पर यहाँ पर नियुक्ति दी जाए और समय पर कैलेंडर के हिसाब से सभी परीक्षाओं का आयोजन भी यहाँ पे करवाया जाए। उसके बाद में बात करें तो rpsc व उनके ऊपर घेराव भी यहाँ पे किया गया है बेरोजगार संघ के द्वारा। और आज की स्थिति यह है कि rpsc की हर भर्ती की परीक्षा तिथि, परीक्षा फॉर्म भिजवाने के इंटरव्यू के लिए हर बार धरना यहाँ पर देना ही पड़ता है। चाहे आरएस का एग्जाम हो, आप लोग देख पा रहे हो आरएस के कितने धरने यहाँ पे लग चुके हैं, कितने ज्ञापनबाजी हो चुकी है, लेकिन अभी तक rpsc के द्वारा किसी प्रकार का निर्णय आरएस के अकॉर्डिंग नहीं लिया गया। हालांकि आरएस तो बहुत बड़ा एक एग्जामिनेशन आप कह सकते हो कि राजस्थान का टॉप एग्जाम है, उसके लिए भी यहाँ पे rpsc अध्यक्ष बिल्कुल भी यहाँ पे सीरियस नहीं है। तो किस प्रकार से यहाँ पे मैं बात करूँ तो युवाओं को यहाँ पे किस प्रकार से उनको रोजगार दे पाएंगे। उसके बाद में बात करें तो भर्तियों की, तो आप लोग देख पा रहे होंगे यहाँ पे भर्ती अगर बात करें तो आरएस मेंस का यहाँ पे एग्जामिनेशन का रिजल्ट जो है लटका हुआ है, हालांकि अभी रिजल्ट नहीं आया, भर्ती को यहाँ पे 7 महीने हो चुके हैं। उसके बाद में IN 2018 की मुख्य परिणाम यहाँ पे बाकी है, उसका बाद में उसका परिणाम भी नहीं आया मेंस का। वरिष्ठ अध्यापक भर्ती 2018-13 के अंदर जो चयनित अभ्यर्थी थे उनको यहाँ पे ज्वाइनिंग नहीं दी गई, उनकी मामला चल रहा है। LDC भर्ती 2013 rpsc फॉर्म भिजवाने बाकी है, उनके फॉर्म भी यहाँ पे नहीं भिजवाए। उसके बाद में SI यानी सब इंस्पेक्टर भर्ती 2016 के अंदर टेक्निकल विभाग में 4 साल से परीक्षा जो है लंबी चल रही है, इंतजार चल रहा है।
उसके बाद में SI 2016 का इंटरव्यू यहाँ पे इंटरव्यू और नियुक्ति यहाँ पे बाकी है। उसके बाद वन रेंजर भर्ती 2018 के अंदर निकाली गई थी, उसकी परीक्षा तिथि अभी तक यहाँ पे घोषित नहीं की गई। सहायक कृषि विभाग का जो 2018 में निकाली गई थी उसका इंटरव्यू यहाँ पे बाकी है। फूड सेफ्टी इंस्पेक्टर की बात करें तो उसका भी इंटरव्यू बाकी है। कृषि अधिकारी की बात करें तो उसकी परीक्षा बाकी है। तो आप लोग देख सकते हो यहाँ पे कितनी प्रकार की भर्तियाँ जो हैं rpsc की मेन यहाँ पे भर्तियाँ जो हैं उनकी यहाँ पे पेंडेंसी चल रही है, यानी उन पर लापरवाही बरती जा रही है। किसी भी भर्ती को एक साल में कंप्लीट नहीं किया जा रहा। किसी के एग्जाम्स बाकी हैं, किसी के इंटरव्यू बाकी हैं, किसी की नियुक्ति बाकी है, किसी के आधे यहाँ पे फॉर्म ही एप्लीकेशन नहीं निकाले, किसी की दिनांक ही घोषित नहीं गई। तो समझ जानकारी मैंने इस वीडियो में प्राप्त आपको आप तक पहुंचाने की कोशिश की। मैं आशा करता हूं वीडियो आपको काफ़ी अच्छा लगा। तो हम ऐसे ही वीडियोस आपके सामने लाते रहते हैं, तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन्स को दबाना ना भूलें। Thank you.